हेलो फ्रेंड्स, देखिए ये पर्दे के बचे हुए कपड़े से हम बहुत ही प्यारा सा bag बनाएँगे। तो सबसे पहले हमें ऐसे स्क्वायर पीस लेने हैं जिसका नाप है seventeen by eleven point five inches. अब हम इसके ऊपर क्विल्ट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा क्विल्ट हो गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे 1.5 इंचेस पे मार्क करना है और उसी तरीके से दूसरी साइड भी हमें मार्क कर लेना है। अब यहाँ पे हमें क्रॉस में मार्क करना है, फिर हम यहाँ से कट कर लेंगे। दोनों पार्ट में हमें कट लगाना है। देखिए यहाँ हमने एक साथ कट लगाया है, कॉर्नर पे राउंड किया है। अब इसे फोल्ड करके हमें दूसरी साइड भी कटिंग कर लेनी है। अब bag का दूसरा पार्ट जो है उसे भी हम काट लेंगे। तो ये हमारे bag के आगे और पीछे के पार्ट हो गए। अब देखिए ऐसी दो स्ट्रिप हमें लेनी है जिसका नाप है 47 बाय थ्री इंचीज। अब हमें क्या करना है, ऐसे हमें फोल्ड करना है और यहाँ पे stitch करनी है और दूसरी साइड भी हमें stitch करनी है। तो ये हमारे हैंगर रेडी हो गए। अब हमें फाइव इंचेस पे यहाँ पे मार्क करना है दोनों साइड bag के मेन पार्ट में। अब हमें हैंगर को इस तरीके से अटैच करने हैं और नाइन इंचेस पे हमें stitch करना है, तब तक हमें stitch करना है। तो देखिए दोनों में हमने हैंगर को अटैच कर लिया। अब हमें ट्वेल्व बाय सेवन इंचेस का ऐसा पार्ट लेना है। ट्वेल्व इंचेस की हमें जिप लेनी है, उसे उल्टा रखना है और stitch करना है और प्रेस stitch भी कर देनी है। अब हमें बैक का पार्ट लेना है और उसको हमें ऐसे अटैच कर लेना है stitch करके। तो ये हमारा पॉकेट रेडी हो गया। अब हमें इस तरीके का पार्ट लेना है ट्वेल्व बाय सेवनटीन इंचेस का। अब हम ट्वेल्व इंचेस की जिप लेंगे, उसे ओपन कर देंगे और ऐसे रख के stitch करेंगे और प्रेस stitch. तो ये हमारी प्रेस stitch हो गई और stitch भी। अब हम इसमें runner डाल देंगे। अब हम ये जो पॉकेट बनाया है उसे उल्टा करेंगे और साइड में stitch कर देंगे। देखिए यहाँ पे stitch हो गया है। अब पॉकेट को सीधा कर देंगे। अब हमें bag का जो पार्ट है वो लेना है और यहाँ पे हमें ऐसे stitch करना है। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा पॉकेट अटैच हो गया है। अब हमें बॉर्डर लेना है जिसका नाप है seven by thirty two inches. तो देखिए ये जो बॉर्डर है ना वह वहाँ से हमें वन पॉइंट फाइव इंचेस पे मार्क करना है दोनों साइड और फिर हमें इसे क्रॉस में कट कर लेना है ऐसे।
तो ये हमारा दोनों साइड कट हो गया है। अब हम बॉर्डर की दूसरी साइड भी कट लगा लेंगे। अब हमें इस बॉर्डर को सेंटर में कट लगाना है। ऐसे उसी तरीके से हमें बैक जो बैक का जो पार्ट है उसे भी कट लगाना है। अब हम दोनों कट को मिलाएंगे और सीधा stitch कर देंगे। देखिए यहाँ पे हमारा stitch हो गया है। अब हम साइड में stitch करेंगे और ऊपर हमें थोड़ा खुला छोड़ना है। देखिए इस तरीके से। अब बारी है दूसरे बॉर्डर की, four by twenty three point five inches. तो इसे हम सेंटर में से कट कर लेंगे। अब हमें twenty three point five inches की जिप लेनी है और हमें ऐसे अटैच करके प्रेस stitch करनी है। अब दूसरा पार्ट भी हम उसी तरीके से अटैच करेंगे। देखिए यहाँ पे हमारा बॉर्डर रेडी हो गया। अब हम उसी तरीके से कट लगाएंगे सेंटर में और जो बैक का पार्ट है वहाँ पे भी हमें ऐसे ही कट लगाना है। तो यहाँ पे हमारा कट लग चुका है। अब दोनों कट को मिलाएंगे और सीधा stitch करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने जो खुला छोड़ा है वहाँ पे दोनों बॉर्डर को ऐसे पकड़ेंगे और बीच में छोटी सी प्लेट लेंगे और जोड़ देंगे। देखिए दोनों साइड हमने जोड़ दिया है। अब दूसरा पार्ट लेना है और यहाँ पे हमें कॉर्नर से ऐसे पकड़ना है। देखिए जैसे मैं बता रही हूँ वैसे ही, और फिर पूरे राउंड में हमें stitch कर लेना है। तो देखिए हमारा bag रेडी हो गया है। अब हम उसे सीधा कर देंगे। तो ये दोस्तों देखिए हमारा bag पूरा रेडी हो गया है, बहुत ही अच्छा और ब्यूटीफुल लग रहा है। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।